टीवी की दुनिया से काफिस सालों तक दूरी बनाने के बाद अबनेत्री रुपाली गांगली ने अपने नए शो अनुपमा के साथ टीवी पर धमाकेदार एंट्रे ली है जिसमें एक ऐसी महिला अनुपमा का करदार निभा रही है जो अपने परिवार के बंधनों में जक् पर उसे इसी भीच अहसास होता है कि उसका भी अपना स्तित्व है खुद की सेल्फ रस्पेक्ट के लिए वो अपने पती के खिलाफ हो जाती है और सब का दिल जीत लेती है इसे के दार की खुबसूरती को परदे पर उतार रही है अबनेत्री रुपाली गांगली जो देख हैं वो क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं अगर आप भी हमारे इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो वीडियो के लास्त तक बनी रहें इसके साथ ही अगर आप भी जाना चाहते हैं इनके परिवार के बारे में तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें आभिनेत्री रूपाली गांगुली कॉलकता के बंगाली ब्राहमण پरिवार से तालुक ठखती है इनके परिवार में इन्हें मिलाकर कुल पाथ सदस्थे हैं इनके पिता मम्मी एक भाई, हस्बन और बेटा शामिल है शुरू करते हैं इनके पिता से जिनका नाम है अनिल गांगुली वो अब इस दुनिया में नहीं है उनका साल 2016 में देहांथ हो चुका है पर आपको बता दें कि इनके पिता बॉलिवुड के फेमस फिल्म डिरेक्टर है चुके हैं जिरो ने साहिब और कोरा कागस जैसी काफी सारी हिट फिल्मों का निर्देशन किया है वही बात करें इनकी ममी की तो इनकी ममी का नाम है रजनी गांगुली जो वर्थबान में 60 साल की है अपने पिता के जाने के बाद ये अपनी ममी के काफी क्लोज हैं और दोनों मा बेटी की क्लोजनेस आप तस्वीरों में देख सकते हैं जो ये अकसर अपनी ममी के साथ शेयर करती हैं माता पिता के बाद बात करें इनके भाई की तो इनका एक छोटा भाई है जिनका नाम है विजय कांगुली वो पेशेस एक अक्टर हैं जिन्होंने कई टीवी शो और फिल्म में छोटे छोटे रोल निभा कर सफल अक्टर के रूप में पहचान बनाई है पर अपनी पोसनल लाइफ में वो सिंगल है अब बात करें इनके रियल लाइफ पती के बारे में तो इन्होंने अपनी लॉंग टाइम बॉइफरंड अश्विनी के वर्मा को अपना हमसफर चुना है और साल 2013 में उनके साथ शादी के बंधन में बन गए वहीं शादी के कुछ सालों बाद दोनों को एक बेटे का आशिरवाद भी मिला है आपको बता दे कि इनके पती पेशे से एक बिजनसमैन है जो अपने बिजनस में काफी सफल है वहीं बात करें इनके बैटे के बारे में तो इनके बैटे का नाम लुथ दराँश है जो खी वर्तुमाण में अभी तीन साल के हैं और अपने माता पिता के साथ अपनी लाइफ इंजोई कर रहे हैं रुपाली अक्सर अपने बैटे के साथ बहुत प्यारी प्यारी तस्वीरें शेयर करती रहती हैं अब जब ये शादी शुदा हैं तो इनके परिवार में इनके सस्राल वाले भी जुड़ चुके हैं इनके सस्राल वाले परिवार में इनके साथ सस्राल जो लाइम लाइट से दूर रहते हैं इसलिए उनकी कोई तस्वीर एंटरनेट पर नहीं है पर उनके साथ इनके रिष्टे काफी अच्छे हैं तो दोस्तों आपको रूपाली के परिवार का कौन सा सदस्स सबसे जादा पसंद आया आप हमें उनका राम कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही टीवी इंडस्ट्रे से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें